अठारवी लोगसभा के पहले सत्र में राश्टपती के अभी भाशन से लेकार विपक्ष के हंगामे तक युवाओं की फिक्र और नीट पेपर लीग का जिक्र दोनों नजर आया एक तरव विपक्ष सदन में आवास दबाने की बात कर रहा है तो सरकार ये कह रही है कि हम तो सदन में चर्चा को तयार है पर लोग तंतरिक नियमों के अनुसार लोग सभा में विपक्ष के नेता राहूल गांदी ने सदन की कारेवाही शुरू होते ही नीट का मुद्दा उठाया तो चर्चा को खास बनाने के लिए हमारे साथ में यश्र वास्ताव जी हैं कॉंग्रेस से राजलक्ष्मी जोशी राजनेतिक विशलेशक हैं बहुत स्वागत है आपका निवान शर्मा है हमारे साथ आमादमी पार्टी से संजय उपाद्याय जी वरिश पत्रकार हैं बहु प्रस्ता होता है हो अल्ला क्यों पूचा जाना चाहिए कि क्या कोई ही ठेकेदार आरे साथ को खाटन के लिए बुला सकता है क्या यह हमारे घडिया निर्मान का पर लॉर्समेंट की जिए उसके बाद वो गिर जाए तो जबनेदारे किसी की पी नहीं हो या पिर या नरे द है और सभी में आप जानकर हैरान होंगे कि पैटन एपसुलूटली सेन था राज लक्षमी जी निवान जी साफ तोर पर कह रहे हैं कि जब तक इस नेक्सस को ब्रेक नहीं किया जाएगा तब तक कुछ भी सॉल्यूशन नजर नहीं आता है लेकिन क्या राजी सबा के अंदर वेल में चले जाने से नेक्सस खत्म हो जाएगा या हंगामा करने से नेक्सस खत्म हो जाएगा क्या लगता है आपको नेक्सस खत्म होने के लिए क्या चीज रिस्पॉंसबिली बेयर हमें करनी पड़ेगी या हंगामा करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा अजी नमस्ते पुझाजी, आपने बड़ा गंवीर विशह गिया है और आदेखिए ये विशह आपके लिए भी गंवीर एंशके लिए गंवीर हैं लेकिन क्या आपने सुभवे से यह एक ही विशह पर आपने चर्चा की है तो अगर मैं ऐसा तो नहीं कर सकती ना कि नहीं मुझे तो अभी चार बजे ही बैठके आपके साथ इस विशे पे चर्चा करना है भले ही आपका डिपेट का विशे कुछ भी हो ऐसा नहीं हो सकता तो देखे ये बार-बार क्या हो रहा है कि पार्लिमेंट में लोक सभा में हो राज्यसभा में हो हर एक विशे के ये कोई एक डिपेट का या कोई भी एक विशे का एक अपना-पना स्थान होता है अभी आज जो राष्ट्रपती जी के अभी वाशन का जो उनको एक स्थान देना चाहिए तो वो उसको न देते हुए आप कहेंगे कि नहीं हुझे इसी करना है आप हमको क्योंकि हमको ये विशे जाना गंबिर लगती है लेकिन आप एक फॉर्माइट आप फॉलो किजिए उसको हर विशे को रिस्पेक्ट किजिए लेकि जमानिपूर के विशे में भी आई हुआ कि उन्होंने इसना ज्यादा उसमें शोर माचा दिया कि कोई भ सामने रखने पड़ेगी अगर हम मैंसे हर और हर कोई पानलिस एक समय पर चिलाने लग जाए तो किसी की भी कोई भी बात आप तक पहुंचेगी नहीं और ये विशे ही नहीं हो पाएगा चर्चा ही नहीं हो पाएगी तो चर्चा करके अभी जो दो तीन विशे जो मंत्री जी ने भी रखा है कि एक कमिटी का घठान हुआ है उसके बाल CBI के भी जाच हो रही है तो यह जो है सिस्टेमाटिक तरीकिसी इसको देखना पड़े कि 2013 में जो जो नीट की जो सापना हुई वह यही विशें से तो हुई कि जो साथार शात्रा मैं बड़ता हुई दो हजार कि नेट की सापना हुऊ से साथने हुई थी। दो हजार थेरा से अठरा तक जो है सी बाज्यमें जाकर अलागाने एक्जाम नहीं देना पड़े तो और यह भी यह भी था जो जो सुप्रिम पोर्ट पर यहिस तरे रहे थे बार भाय बार हर जगे पर लिग एपर लीब थे इस विषय को खतम करने के लिए नीट के स्थापना हुई थी और लेकिन उसके बाद देखिए दो अजार अट्टा के बाद जो है एंटी ने इसको तग्नक किया हुआ है तो यह ऐसा भी नहीं है कि अलग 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 राज्यों में यह ऐसा कुछ पेपर लिख वा है यह नहीं पर आपके प्रवाक्ता हैं कितने इसके स्थाफराय से ने लिए केवल खाजपा शासत्राज्यों का नाम ले दिया वो तो भूल गया कि द्धार ने हिए वेस्टनें में हुझ अपर इसको एक पारा दर्शिक होना चाहिए, एक ट्रायंसी होनी चाहिए 24 करोड बच्चों को इस तरह से पुलिटिसाइज करके मुद्दे को भड़काने से जादे अच्छा है कि जब सत्ता पक्षिय कह रहा है कि हम चर्चक लिए तयार है तो उनको चर्चक करनी चाहिए सरकार के तरफ से जो करवाई करी गई है वो करवाई उससे जादे करवाई नहीं की जा सकती है जितनी करवाई की गई है वो सटी करवाई है मैं देख रहा था कि कम से कम हर साल सत्तर से अस्ती पेपर लिग के मामले होते हैं लेकिन कभी भी इस तरह की करवाई नहीं हुई। सुप्रिम कोट आज जहां पर लोगों का बिस्वास है, लोग गए हैं। सुप्रिम कोट से हमें उमीद है, आशा है कि वो इसके उपर जो भी गुनागार है उनको छोड़ेगा नहीं। अब क्या कहेंगे, कि दोशियों को बक्षा नहीं जाएगा, या तो यह उद्गाटन करने के लिए किसी के भी पास चले जाते हैं, या फिर इनको कोई परवा नहीं है कि क्या होगा है, बस हमको उद्गाटन करने को मिलना चाहिए। ये दो ही मतलब निकाते हैं और जितने भी ब्रश्ट ठेकेदार हैं वो अपने घटिया निर्वान हो या घटिया परेक्षा परक्रिया हो या कुछ भी हो उसका उद्गाटन करने के लिए इनके नेता को बुला देते हैं, अगर कारण जैसे राजलक्ष्मी जी ने कहा नही आप अगर उनके बाद को कहीं ज्यान से एगर ये सुने होते हैं, आप एंटिया वाले पॉर्शन पर ही जवाब दे दीजे राजलक्ष्मी जी के पास जाओंगे, राजलक्ष्मी जी क्या लगता है, सेंटर का कोश्चन यहाँ पर रेज हुआ है, और इसके अलावा एक सवाल जो मैंने पूछा वो सवाल ये था कि टेबल टॉक होनी चाहिए, पक्ष और विपक्ष के बीच में, क्योंकि ये एक ऐसा सामोहिक मुद्दा है, जो सरकार से उपर है, क्योंकि युवाओं के भविश्य का सवाल है। क्योंकि अध्यक्षता में ये होना है कि ये आप सबसे एक्चुली ये लोग सुझाओ अभी पूछ रहे, तो ऐसे सारे सुझाओं से, मुझे लगता है कि आगे जातर के एक अच्छा सिस्टम बनाना चाहिए, कि जाहां जैसे अगर ऐसा कोई सेंटर है, या फिर ऐसे जैसे अभी देखिए तीम या चार सेट बनते हैं क्वेस्चन पेपर्स के, तो उसका उसकी जो ट्रांसपरेंसी होगी या उसका जो वो लीक नहीं हो, उसके लिए कैसा सिस्टम बनाया जाए, इसके जो एजुकेशन में से हैं, जो इंटेलेक्चुल से हुनों बैटके ठीक तरीके से करना चाहिए, यह नहीं है कि भाजबा का सेंटर है, यह इनका सेंटर है, उनका सेंटर है, लिए मुझे एत आपती है एत विशे से, कि कोई भी अगर कोई भी दूर घटना हो तो उसमें हमेशा कुछ न कुछ से यह पोलिटिकल आइंगल आ जाता है, जैसे आज एरपोर्ट का जो एक जो विश्चत किर गई, उसके उपर से यह हो गया कि प्राधान मंत्री जी न इसका उद्धाटन किया था, लिकिन अगर ऐसा कोई सवाल नहीं उठता, तो फिर यह कम से कम हम लोग यह तो पूच सकते थे कि हो सकता है कि इसका जो है, इसका construction UK के सरकार के टाइम में हुआ हो, लिकिन बेंटेनेंस तो भी एफाज पाने करना चाहिए था, तो यह ऐसा सवाल ना करते हुए, पूरा का पूरा responsibility या तो इन पर या तो इन पर, यह ऐसा नहीं हो सकता है, दोनों की responsibility है, जिनोंने उसका जो construction किया होगा, और जो अभी आज राज में हैं, उनका भी तो बहुत बहुत अच्छी बात राज लक्ष्मी जी ने यहां पर कही है, तो जब हम देश के विशे की बात कर रहे हैं, युवाओं के वविशे की बात कर रहे हैं, तो सभी सरकारों को, सभी राजी सरकारों को, सभी पाटियों को, एक जुट हो करके table talk करनी ही पड़ेगी. ये इंटर स्टेट नेकसस है, ये कोई ऐसा नहीं है कि बिहार स्टेट से सिरफ आया हो, अगर ओरीजिन देखे तो जारखेंड से है, एक ऐसा कॉलेज है जहां से इसका पेपर लिख हुआ है, तो अगर सरकारों पर अगर एलिगेशन लगाने की बात आएगी, तो हर एक सरक इसके घेरे में आ जाएंगे, राजी सरकारे आ जाएंगे, देखे हो सकता है कि युवाओं के कंदे पार कोई अपनी सियासी रोटी से एक ले और कोई इस जवाब से बच करके अपनी सत्ता बचा भी ले, ये डॉक्टर जैसे प्रोफेशन, सबसे जादे नॉबल प्रोफे लिए लेना और ये लेना, आप कितने मंतरिएंगे, राजी मंतरी जो है, या राजी सरकारे जो है, उन सरकारों का भी तो दाइत होता है कि इस तरह की चीज़ों को, इस तरह के गोपनियता को बरकरार रखे. बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ चर्चा करने के लिए और इस चर्चा को खास और एहम बनाने के लिए